हाय गाइस, इस video में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। आज की video में मैं iPhone 13 में iOS 18.1 का जो अपडेट इंस्टॉल किया है उसके बारे में डिस्कस करूंगा। इस फ़ोन में ये अपडेट कैसे चल रहा है, आपको ये अपडेट को इंस्टॉल करना है या नहीं करना है। एक बड़ी बारीक और बड़ी बेकार चीज़ मैंने नोटिस की है जो कि एप्पल के iPhone में एक तरह से बग है और वो आप इसको हार्डवेयर इशू भी समझ सकते हो, लेकिन मुझे नहीं पता ये बग कैसे आया और ये कैसे क्यों हुआ, डिस्प्ले के रिगार्डिंग इशू है। सो प्लीज़ इस video को लास्ट तक देखना। अगर आपके पास iPhone 13 है सो उसमें कोई इशू हो सकता है इस चीज़ के रिगार्डिंग। स्टार्ट करते हैं इस video को। जैसे कि आप देख सकते हो ये जो मेरा फ़ोन है ना वो iOS 18.1 के सॉफ्टवेयर अपडेट पर रन कर रहा है। सबसे पहले मैं डार्क मोड रिमूव करता हूँ और मैं आपको बता दूं कि मेरे फ़ोन की डिस्प्ले ओरिजिनल है और तीन सालों से मैं फ़ोन को यूज़ कर रहा हूं कंटिन्यूसली और मेरे को कोई इशू देखने को नहीं मिला था डिस्प्ले के रिगार्डिंग। लेकिन रैंडमली मैंने फ़ोन यूज़ करते वक्त मैंने एक इशू नोटिस किया है। सो, सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा वो इशू को। सो, दोस्तों मैंने ना अपने फ़ोन की फ़ोटोज़ ऐप में एक लाइन नोटिस की है। लाइन इन द सेंस कि स्क्रीन के ऊपर एक लाइन आती है। आ, मुझे नहीं पता कि वो लाइन क्यों आ रही है, लेकिन मैंने ये लाइन को नोटिस किया अपने फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर। हो सकता है ये कोई हार्डवेयर इशू हो, जैसे कि ग्रीन स्क्रीन का इशू होता है ना। तो यहाँ पर I don't know कि वो कैमरा में विजिबल होगी या नहीं होगी, लेकिन यहाँ पर टॉप साइड पर पावर बटन के ऊपर एक सीधी बिल्कुल लाइन जा रही है ऐसे हॉरिजॉन्टल, जो कि फ़ोटोज़ ऐप में ही है सिर्फ। ये बहुत बारीकी से देखना पड़ रहा है कि ये बिल्कुल पावर बटन के थोड़ी सी ऊपर जो है ना एक सीधी लाइन जाती है हॉरिजॉन्टली। ये हो सकता है कि मेरे फ़ोन की डिस्प्ले ख़राब है या फिर फ़ोटोज़ ऐप में iPhone 13 में ये बग है, क्योंकि iPhone 13 में हमेशा मैंने नोटिस किया कि डिस्प्ले के रिगार्डिंग कोई बग रहता है। और यही मैं ये जो लाइन है ना ये सिर्फ वाइट स्क्रीन में ही शो होती है, जब स्क्रीन पर वाइट कलर का कोई ग्राफिक चल रहा होता है। ब्लैक कलर में ये लाइन शो नहीं होती। सेकेंडली बहुत फेडेड लाइन है ये, बहुत हल्की सी लाइन है, बहुत फीकी है और अगर अगर आप नॉर्मली देखोगे तो कैमरा में भी शो नहीं होगी, लेकिन फ़ोन को यूज़ करते वक्त शो होगी। सो, एक रैंडम नोटिस मैंने किया है, अगर आपके केस में भी आपने ये चेक किया है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो, अब बढ़ते हैं सेटिंग्स में। बाय the way अभी मैं बता दूं कि मेरे को ग्रीन स्क्रीन का इशू कोई नहीं है। सेकेंडली मेरे को एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही कि मेरी डिस्प्ले में कोई दिक्कत है, कलर्स में कोई इशू है, ऐसा नहीं है। लेकिन जस्ट मैंने वो लाइन नोटिस की, वैसे मेरे को वो लाइन जो है ना किसी भी यूजेज में या कलर्स में कोई इशू नहीं दे रही। सो, अभी मैं इसको ज़्यादा हाईलाइट ना करते हुए नेक्स्ट चीज़ों की बात करता हूँ। iPhone स्टोरेज में चलते हैं तो यहाँ पर आप गाइस देख सकते हो फ़ोन मेरी की जो स्टोरेज स्पेस है ओवरऑल हंड्रेड जी बी के आसपास ऑक्यूपाई है और अपडेट करने के बाद मेरी फ़ोन की स्पेस जो है ना वो थोड़ी बहुत फ्री हो चुकी थी। सो, अपडेट करने के बाद में मेरे को नेटवर्क के रिगार्डिंग कोई चेंजेस देखने को नहीं मिले। बैटरी की जो परफॉर्मेंस है ना वो स्लाइटली इम्प्रूव्ड देखने को मिली 18.0 से 18.1 में और नए फीचर्स भी आए हैं।
सो, सबसे पहले आ, कुछ फीचर्स जो है ना जैसे कि कॉल रिकॉर्डिंग वो इम्प्लीमेंट किया गया है आईफोन्स में। कॉल रिकॉर्डिंग काम कैसे करेगी? जब भी आप किसी को कॉल लगाओगे तो आपको ये आइकन विजिबल होगा और जैसे वो बंदा कॉल पिक करेगा आपकी कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हो आप मैनुअली और अगले बंदे को मैसेज आएगा कि ये कॉल रिकॉर्ड हो रही है। सो, इस चीज़ से ज़रूर आप वाकिफ़ रहना। सो, फिर आपको ये कॉल रिकॉर्डिंग नोट्स ऐप में आप सुन पाओगे या किसी को शेयर कर पाओगे। काफ़ी सारे फीचर्स 18.1 में इस फ़ोन में मिसिंग हैं और दूसरे फ़ोन्स में आए हैं, जैसे कि न्यू सीरी एप्पल ने जो है ना एप्पल की जो इंटेलिजेंस वाली जो लेटेस्ट की जो सीरी है वो इस फ़ोन में नहीं आई है iPhone 13 में। वो सीरीज़ सिर्फ iPhone 14PRO और आगे वाले डिवाइसेस को है, 15 प्रो मैक्स और 16 लाइनअप को। सो यहाँ पर न्यू सीरीज कुछ इस तरीके की देखने को मिलती है और उसी के साथ साथ ओल्ड सीरीज जो है ना वो कुछ इस तरीके की है। सो आप कंपैरिजन देख सकते हो किस तरीके का आपको ये सिस्टम देखने को मिलेगा, राइट। सो काफ़ी सारे फीचर्स जैसे कि राइटिंग टूल्स जो है ना वो ऑप्शन इस फ़ोन में नहीं है। सो, दोस्तों iOS 18.1 जो है ना वो मोस्टली जो नए अपडेट्स हैं ना, नए फ़ोन्स हैं ना उनके लिए ही है। पुराने फ़ोन्स के लिए कुछ ही अपडेट्स हैं और कुछ माइनर चेंजेस हैं जैसे कि कॉल रिकॉर्डिंग और क्लीन अप फीचर भी फ़ोटोज़ ऐप में नहीं है। सो, अगर मैं किसी फ़ोटो से बैकग्राउंड को या किसी चीज़ को रिमूव करना चाहता हूँ तो वो फीचर भी इस फ़ोन में नहीं आया iPhone 13 में। सो I would say कि माइनर चेंजेस हैं iPhone 13 में। सो, अभी आप अगर अपडेट करने की सोच रहे हो सो मैं बोलूँगा कि अभी वेट कर लो। iOS 18.1 अभी काफ़ी अर्ली स्टेजेस में है। So I don't recommend you to update because line आई है आपके केस में कोई और इशू आ सकता है, राइट। सो दोस्तों अभी अपडेट ना करना iPhone 13 को iOS 18.1 के ऊपर। मैं फुल रिव्यू लेके आऊँगा कि बैटरी कैसी चल रही है, परफॉर्मेंस कैसी है, नेटवर्क्स कैसे हैं। सो अभी अपडेट ना करना और नई वीडियो का वेट करना। ऑलमोस्ट एक डेढ़ वीक दो मेरे को फुल टेस्टिंग करने के लिए, फिर मैं आपको एक कंप्लीट रिव्यू दे पाऊँगा। सो this video अभी तक के लिए इतना ही था गाइस। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, thank you so much.